Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering, Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि transmission voltage 11 के मल्टीपल में ही क्यों होता है। 11 kV, 33 kV, 66 kV ये सभी वोल्टेज लेवल 11 के मल्टीपल में ही क्यों हैं, इस टॉपिक को आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना ज़रूरी है कि ऐसा नहीं है कि सभी transmission voltage 11 के मल्टीपल में ही होते हैं। जैसे 400 kV, 765 kV या 800 kV voltage level की अगर हम बात करें तो ये 11 के मल्टीपल में नहीं है। तो सबसे पहले तो ये कहना कि सभी transmission voltage 11 के मल्टीपल में ही होते हैं, ये स्टेटमेंट अपने आप में गलत है। दूसरी बात दोस्तों ये है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये जो 11 का मल्टीपल हमें देखने को मिलता है, जैसे 220 kV तक अगर हम लोग देखें तो सभी ट्रांसमिशन लेवल 11 के मल्टीपल में ही है। तो ये जो लेवल है, ये जो 11 के मल्टीपल में आ रहा है, ये फॉर्म फैक्टर के वजह से है। पर मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि फॉर्म फैक्टर जो कि 1.11 है, उसका transmission voltage से लेना देना नहीं है। तो दोस्तों, फिर बात आती है कि इसका एक्चुअल रीज़न क्या है। तो देखिए, इसे आप इस तरीके से समझिए कि जब भी आप ट्रांसमिशन लाइन की बात करते हैं, जब भी आप transmission voltage की बात करते हैं, तो दो चीज़ें आपको समझनी ज़रूरी है कि आपको सेंडिंग एंड वोल्टेज और रिसीविंग एंड वोल्टेज, इन दोनों को ध्यान में रखते हुए चलना पड़ेगा। आपको रिसीविंग एंड वोल्टेज कितना चाहिए उस हिसाब से आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप सेंडिंग एंड से कितने वोल्टेज पर ट्रांसमिट करें, सो that transmission line में जो लॉसेस होंगे, जो वोल्टेज ड्रॉप होंगे, उसको कंसिडर करके मुझे रिसीविंग एंड में उतना वोल्टेज मिलना चाहिए जितना मुझे चाहिए। इसको हम एक एग्जांपल से भी समझते हैं। देखिए कैसा होता है, जो रिसीविंग एंड में हमें जो वोल्टेज लेवल चाहिए रहता है, ये 10 kV, 30 kV, 60 kV इस रेंज में चाहिए होता है। अब मेरे पास एक रेफरेंस है कि मुझे 10 kV का वोल्टेज लेवल मेरे रिसीविंग एंड में चाहिए। अब सवाल आता है कि आप कितने वोल्टेज लेवल पर ट्रांसमिट करेंगे सो that मुझे रिसीविंग एंड में 10 kV मिलेगा। इस बात को भी हमें ध्यान में रखना है कि जितने भी वोल्टेज लेवल पर आप ट्रांसमिशन करें, बीच में वोल्टेज ड्रॉप होगा, बीच में लाइन लॉसेस होंगे। तो इसमें दोस्तों इसको कैलकुलेट करने के लिए 10% का फिगर दिया गया। साइंटिस्ट ने ये बताया कि आपको 10% वोल्टेज ड्रॉप को कंसिडर करके चलना है कि जिस भी वोल्टेज लेवल पर आप ट्रांसमिट करेंगे वहाँ से 10% वोल्टेज ड्रॉप होगा, 10% लॉसेस हो जाएंगे। इस चीज़ को कंसिडर करके आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका सेंडिंग एंड वोल्टेज कितना हो। अब इसमें सवाल ये भी आता है कि ये 10% ही क्यों आया, क्या हम कहीं भी पावर ट्रांसमिट करें वोल्टेज ड्रॉप 10% ही होंगे? तो ये भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपका वोल्टेज ड्रॉप कितना होता है ये डिपेंड करता है कि आपका ट्रांसमिशन लेंथ कितना है, आप कितनी लेंथ पे कितनी दूर आप ट्रांसमिशन कर रहे हैं, इस पर डिपेंड करेगा कि वोल्टेज ड्रॉप आपका कितना होता है। पर एक स्टैंडर्ड मेथड देने के लिए ये कंसिडर किया गया कि नॉर्मली 10% एक ऐसी रेंज है जिसके आसपास ही वोल्टेज ड्रॉप होते हैं। अगर आपकी ट्रांसमिशन लेंथ बहुत ज़्यादा है कि जो वोल्टेज ड्रॉप है ये 10% से ज़्यादा हो रहे हैं तो आप फिर transmission voltage को बढ़ा देंगे। जैसे नॉर्मली पूछा जाता है कि transmission हाई वोल्टेज लेवल पर ही क्यों किया जाता है, तो इसका रीज़न भी ये है कि हमें बेसिकली ये एनालाइज करना है कि इस पर्टिकुलर ट्रांसमिशन लेंथ में हमें कितने परसेंट वोल्टेज ड्रॉप देखने को मिलेंगे। तो अगर आपका वोल्टेज ड्रॉप 10% से ज़्यादा हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो फिर आपको सेंडिंग एंड वोल्टेज को बढ़ाना पड़ेगा। पर आज का हमारा जो टॉपिक है वो है 11 के मल्टीपल को लेकर। तो देखिए एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। रिसीविंग एंड में मुझे 10 kV का वोल्टेज चाहिए, तो सेंडिंग एंड पे मुझे इतने वोल्टेज पर ट्रांसमिट करना पड़ेगा सो that 10% voltage drop होने के बाद भी मुझे 10 kV receiving end में वोल्टेज मिल जाए। तो इसको देखिए, मुझे 10 kV का वोल्टेज रिसीविंग एंड में चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, 10% एक्स्ट्रा वोल्टेज अप्लाई करूंगा। अब ये जो मैं एक्स्ट्रा परसेंट बोल रहा हूं इसका मतलब है मैं 110% कैलकुलेट करके चलूंगा। तो 10 kV into 110%, 110% मतलब 1.1, तो 10 kV into 1.1 ये हो जाएगा आपका 11 kV। तो जब मैं 11 kV पर ट्रांसमिट करूंगा तो 10% वोल्टेज ड्रॉप होने के बाद रिसीविंग एंड में मुझे 10 kV मिल जाएगा, जो कि मुझे रिसीविंग एंड में चाहिए। अब अगर आपको 60 kV receiving end में चाहिए तो आप 60 kV into 110%, 110% मतलब 1.1, तो 60 kV into 1.1 आप करेंगे तो यह आएगा 66 kV। तो जब आप 66 kV पर ट्रांसमिशन करेंगे तो 10% वोल्टेज ड्रॉप होने के बाद 60 kV आपको रिसीविंग एंड में मिल जाएगा। इस तरीके से इसको कैलकुलेट किया जाता है, इस तरीके से इसकी स्टडी किया जाता है। जो फॉर्म फैक्टर बोलते हैं 1.11, उसका transmission voltage से कोई लेना देना नहीं है। तो इसीलिए आपको अगर 60 kV receiving end में चाहिए तो मैं 60 kV को 1.1 से मल्टीप्लाई करूंगा, यानी कि मैं ये देखूंगा कि मैं 110% एक्स्ट्रा अगर भेजूं तो मेरी transmission voltage कितना होगा। तो जब मैं 60 kV को 110% से कैलकुलेट करूंगा तो ये आएगा 66 kV। तो मुझे ये पता चल गया कि मुझे सेंडिंग एंड से 66 kV level पर मुझे ट्रांसमिट करना पड़ेगा सो that 10% voltage drop होने के बाद रिसीविंग एंड में जो 60 kV की रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो सके। तो इस तरीके से दोस्तों ये जो 11 के मल्टीपल का कॉन्सेप्ट है वो इस तरीके से आया है। आपको वोल्टेज ड्रॉप को कंसिडर करते हुए ये मेथड लाया गया है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.